हेलो एवरीवन, आप सबका इस वीडियो सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। आपके स्क्रीन पे बिहार सिविल कोर्ट क्लर्क और कोर्ट रीडर की जो है बुक दिख रही होगी। तो आप सभी को पता है कि बिहार सिविल कोर्ट की वैकेंसी कुछ ही टाइम पहले जो है आई और जो है एप्लीकेशन जो है क्लोज हो चुका है। एप्लीकेशन सभी बच्चों ने जो है I guess सभी ने फॉर्म फिल कर दिया होगा और इस एग्ज़ाम्स का जो है प्रिपरेशन आप कर रहे होंगे। एग्ज़ाम डेट आपका अभी जो है अनाउंस नहीं हुआ है, तो एग्ज़ाम अभी पास आपके पास टाइम है और प्रिपरेशन करने के लिए काफ़ी अच्छा टाइम है। तो ये वो टाइम है, टाइम तो है आपके पास, लेकिन ये वो टाइम है जहाँ पे आपको बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है, मेहनत करना है, तभी जो है आप सब फाइनली सक्सेसफुल हो पाओगे। क्योंकि बिहार में ढेर सारे बच्चे जो है जिनसे मेरी बात होती है, काफ़ी सारे बच्चों का जो है मैसेजेस आ रहे हैं, मेल्स आ रहे हैं, इवन कि काफ़ी सारे बच्चों का कॉल्स भी जो है हमारे सपोर्ट पे आया है कि हमें सर बिहार सिविल कोर्ट की हम प्रिपरेशन कर रहे हैं और हम ऐसे ऐसे प्रिपेयर कर रहे हैं। तो बच्चे बहुत मेहनत से जो है प्रिपेयर कर रहे हैं। और हमने कुछ ही टाइम पहले जो है बिहार प्यून और चपरासी और बिहार ऑर्डरली वाली जो है हमने बुक निकाली थी और उसको ढेर सारा प्यार बच्चों ने दिया और काफ़ी सारे बच्चों ने ऑर्डर किया और उस बुक से जो है पढ़ रहे हैं। और कुछ ही टाइम पहले जो है हमने बिहार सिविल कोर्ट क्लर्क और कोर्ट रीडर की जो है हमने बुक निकाली है। ये भी जो है काफ़ी सारे बच्चे जो है ऑर्डर कर चुके हैं और ये बुक से जो है उनके पास पहुँच नहीं गई, सॉरी, अभी आपके पास डिस्पैच जो है कुछ ही टाइम में हो जाएगी और आपके पास जो है पहुँच जाएगी ये बुक। और काफ़ी सारे बच्चे ऑर्डर कर चुके हैं और काफ़ी सारे बच्चे जो है उनका मेल्स मैसेजेस आ रहा है कि सर हमें बुक के बारे में थोड़ा सा कुछ और डिटेल अच्छे तरीके से बता दो, हमें समझ में आएंगी। तो मैं उन बच्चों को समझाने के लिए जो ये वीडियो लेके आया हूँ और इस वीडियो में जो है मैं डिटेल तरीके से बताने वाला हूँ कि बिहार सिविल कोर्ट क्लर्क और ये कोर्ट रीडर की जो बुक है इसमें क्या है। तो ये बुक जो है स्टडी गाइड है और स्टडी गाइड में इसमें 1800 प्लस जो है हमने क्वेश्चंस दिए हैं और बिल्कुल जो है लेटेस्ट पैटर्न पे जो है बुक अवेलेबल है। और जो भी इसमें जो है सब्जेक्ट्स पूछे जाएंगे, चाहे हिंदी हो, गणित हो, रीजनिंग हो, अंग्रेजी हो, सामान्य अध्ययन और कंप्यूटर के जो क्वेश्चंस हैं, सभी के क्वेश्चंस हमने इसमें कवर किए हैं और सभी के कंसेप्ट्स भी हमने बिल्कुल इसमें कवर किए हैं। और क्या क्या है इन बुक में जो है मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये है बिहार सिविल कोर्ट की बुक। तो सबसे पहले जो है इंग्लिश लैंग्वेज हमने कवर किया। तो इंग्लिश लैंग्वेज में जैसे कि आपको पता है कि इसमें एसे राइटिंग्स जो है पूछा जाना है, लेटर राइटिंग्स पूछा जाना है। तो एसे राइटिंग्स के क्या टिप्स होने चाहिए, कौन कौन से जो है अलग अलग जो है टॉपिक्स पे एक एसे राइटिंग्स हमने यहाँ पे दे रखा है, अगर आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे। तो ऐसे इंग्लिश लैंग्वेज में एसे राइटिंग टिप्स है, लेटर राइटिंग्स टिप्स है और सारे लेटर्स हैं। डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मल लेटर कैसे लिखने हैं, इनफॉर्मेटल लेटर कैसे लिखने हैं, मैनेजर को कैसे लिखना है, फॉर्मल इन्विटेशंस कैसे देना है, कंप्लेन कैसे करना है, तो सभी कुछ हमने यहाँ पे दे रखा है। तो मतलब इंग्लिश का वाला जो सेक्शन है, अंग्रेजी का जो सेक्शन है, उसको आप इस बुक से पढ़ेंगे तो आपका बिल्कुल सॉल्यूशन हो जाएगा। आपको कोई और घबराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हाँ अंग्रेजी में मुझे किस तरीके से लिखना है, क्योंकि बिहार में जनरली बच्चों को दिक्कत होता है कि भाई अंग्रेजी में जो है मुझे लेटर लिखना पड़ेगा, फॉर्मल इनफॉर्मल ये सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो कहीं ना कहीं बच्चे उससे घबराते हैं। तो आपको इस वाले बुक में वो चैलेंजेस नहीं आएंगे। यहाँ पे आपको एसे में भी डिफरेंट डिफरेंट जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं अभी के हिसाब से सारे टॉपिक्स हमने दे रखे हैं। दूसरा नंबर चीज़ के जो डिफरेंट डिफरेंट लेटर्स होते हैं वो सारे हमने दे रखे हैं। प्रैक्टिस भी हमने, प्रैक्टिस एक्सरसाइज भी हमने यहाँ पे दिया है, ठीक है। अब जो है उसके बाद जो प्रिसाइज है, एक प्रिसाइज राइटिंग कहते हैं, तो प्रिसाइज राइटिंग भी हमने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे हमने दे रखा है, ठीक है। और सभी कुछ आपको टिप्स वगैरह भी दे रखा है कि कैसे आपको अप्रोच कैसे करना है। मानो ये सारे टॉपिक्स हैं, कुछ नया टॉपिक्स पे आपको देखने को मिल गया तो कैसे आपको अप्रोच करना है, कैसे उन टॉपिक्स के बारे में लिखना है, क्या आपके थिंकिंग क्या होनी चाहिए, क्या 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 थॉट प्रोसेस होना चाहिए, तो सभी के बारे में जो है टिप्स वगैरह हमने दे रखे हैं। एनोनिम्स और एंटोनिम्स और सिनोनिम्स वगैरह भी हमने यहाँ पे दे रखा है। उसके बाद खंड बी है जिसमें सामान्य हिंदी जो है दिया गया है। तो इस सामान्य हिंदी में भी जो है पत्र लेखन, निबंध लेखन और ये सब कुछ जो है हमने डिटेल में अच्छे तरीके से दे रखा है। और डिफरेंट प्रैक्टिस करने के लिए जो है हमने अलग अलग से यहाँ पे हमने सेट भी आपको दे रखे हैं, ठीक है। तो ये है आपका खंड बी जिसमें सामान्य हिंदी है, पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द और विलोम शब्द वगैरह भी हमने यहाँ पे दे रखे हैं। उसके बाद आपका है खंड सी जिसमें आपका सामान्य विज्ञान और सामान्य जो है जागरूकता वाले क्वेश्चन है। सामान्य विज्ञान, भारतीय इतिहास, भूगोल, भारतीय राजनीति, कानूनी शब्दावली। तो ये जो है डिफरेंट जो कि आपका सामान्य विज्ञान वाले पार्ट में जो आएगा वो हमने यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। और ये बिल्कुल हिंदी में है क्योंकि बच्चों का मैक्सिमम बच्चों का 95 से 96% बच्चों का जो डिमांड था कि मुझे हिंदी में ला के बुक दो, हिंदी में मुझे पढ़ना है, तो हमने जो है हिंदी में बुक रिलीज़ की है, हिंदी में जो है बुक हमने लॉन्च किया है। और उसके बाद आपका जो है यहाँ पे जो अर्थमेटिक वाला पार्ट, जो मैथ्स वाला पार्ट आता है, मैथ्स वाला पार्ट है आपका यहाँ पे संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता। तो यहाँ पे आपका लाभ और हानि, संख्या प्रणाली एवं सरलीकरण, इस तरीके से करके सारे चैप्टर्स जो है मैथ के हमने दे रखे हैं, ठीक है। उसके बाद आपका रीजनिंग है, तो रीजनिंग में भी जो है यहाँ पे जो आपके जो टॉपिक्स हैं, जो आपके सब्जेक्ट्स हैं, यहाँ पे सब्जेक्ट्स के हिसाब से जो टॉपिक है यहाँ पे सारे टॉपिक हमने दे रखे हैं। और लास्ट में क्योंकि कंप्यूटर भी है आपका, तो कंप्यूटर के हमने यहाँ पे प्रैक्टिस क्वेश्चंस हमने दे रखे हैं, इससे बाहर क्वेश्चंस आपको नहीं आएंगे, ये विश्वास रखो आप, ठीक है। तो आप एक बार मैं डिटेल में थोड़ा और भी मैं बुक दिखा दूँ तो ये है आपका इंग्लिश लैंग्वेज, ये देखेंगे तो आपका पूरा एसे है, वर्ड लिमिट्स के साथ दिया हुआ है। वर्ड लिमिट्स में 400 वर्ड्स है, वर्ड लिमिट 400 वर्ड्स है। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे ये सारे ऐसे हैं, ठीक है। फिर आपका लेटर राइटिंग है, लेटर राइटिंग कैसे पढ़ना है, क्या अप्रोच रखना है, फॉर्मल, जैसे आप देखेंगे पहला फॉर्मल लेटर राइटिंग है, लेटर टू एडिटर है, किस तरीके से लिखना है, सब्जेक्ट कैसे लिखना है, आगे किस तरीके से आपको बढ़ना है, सब कुछ यहाँ पे डिटेल अच्छे तरीके से दे रखा है हमने, ठीक है। और कंप्लेन लेटर है, मतलब अलग अलग जो सेक्शन बन सकता है सारे सेक्शंस हमने यहाँ पे कवर कर रखे हैं। और आपको प्रैक्टिस करने के लिए भी हमने इसमें क्वेश्चंस दे रखे हैं हमने। प्रिसाइज राइटिंग है, सिनोनिम्स है, एंटोनिम्स है, तो ये सभी कुछ है यहाँ पे, मतलब आपके एग्जाम्स के लिए ढेर सारा कंटेंट हमने यहाँ पे दे रखा है। मतलब अगर आपने इस बुक से प्रैक्टिस की तो अगर आप मेहनत से ईमानदारी से अगर आप करोगे, पढ़ाई करोगे तो आपका एग्ज़ाम क्लियर होना कोई बड़ी बात नहीं होगी, आराम से आप एग्ज़ाम क्लियर कर पाओगे, ठीक है। हिंदी के सारे जो है टॉपिक्स हैं, हिंदी के सारे टॉपिक्स हमने कवर कर रखे हैं। और आगे चल के आपका जो है सेम जो मैंने बोला था कि आपको जनरल साइंस है, सामान्य विज्ञान और सामान्य अध्ययन वाला पार्ट, तो ये सभी कुछ हमने कवर कर रखा है। अर्थमेटिक है, मैथ्स है, मैथ्स रीजनिंग भी हमने यहाँ पे कवर कर रखा है। तो सारे के सभी के जो है कॉन्सेप्ट्स भी हैं, क्वेश्चंस भी उससे रिलेटेड है, तो काफ़ी कुछ है इस बुक में। मतलब लगभग 420-25 पेज की जो है किताब है आपके, और सभी सारे टॉपिक्स जो हमने बिल्कुल डिटेल में सारे क्वेश्चंस वगैरह कवर कर रखे हैं, सॉल्यूशन भी अच्छे तरीके से हमने दे रखा है। तो सभी कुछ है बुक्स में, और I guess जो है आपको ये बुक्स जो है काफ़ी पसंद आएगा और काफ़ी अच्छे तरीके से आप लोग तैयारी कीजिए। मैथ्स के हैं, उसके बाद अगर आप देखेंगे रीजनिंग है आपका, और लास्ट में जो है हमने कंप्यूटर के जो है प्रैक्टिस क्वेश्चंस, ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस हमने दे रखे हैं। इससे अगर आप तैयारी करोगे तो क्वेश्चंस आपके सारे जो है कंप्यूटर के कवर हो जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। तो आपका जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टोटल लगभग 7692 जो है वैकेंसी आपके सिविल कोर्ट में आई थी। और मैं बात करूं तो जो आपका कोर्ट रीडर और जो है क्लर्क है, तो इसमें क्लर्क में आपका 3324 मतलब 3300 के आसपास वैकेंसी थी, 3325 थी। और आपका कोर्ट रीडर में 1132 वैकेंसी थी, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। तो आप सभी लोग जो लोग तैयारी कर रहे हैं इस बिहार सिविल कोर्ट एग्ज़ाम के लिए, तो सभी से मैं सभी बच्चों से जो है अनुरोध करूंगा कि ये किताब जो है अपने पास मंगवाएं और अड्डा 24/7 के ऐप से मंगवाएं और वहां पे जाके अपना ऑर्डर करें बुक को। और आपके पास बुक्स जैसे आती है आप बहुत अच्छे तरीके से जो है इसको प्रिपेयर करें। आपके पास काफ़ी सुनहरा मौका है बिहार सिविल कोर्ट का एग्ज़ाम क्लियर करने का। तो ये बुक कहाँ से मिलेगी, तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आपको ये बुक जो है आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हो। और आपके जो बिहार में आपके नज़दीकी जो बुक स्टॉल होगा, बुक स्टॉल पे भी ये किताब जो है अवेलेबल है, वहाँ पे भी आप इसको जाके ले सकते हो, ठीक है। तो ये Bihar civil court clerk court reader book के बारे में सारा डिटेल था। I guess आप सभी बच्चों को जो है ये वीडियो सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। जो जिन बच्चों ने जो है ये बुक ऑर्डर नहीं किया है, आप अभी जो इसको ऑर्डर करें, मंगवाएं और इसे जो है अच्छे तरीके से प्रिपेयर करें। आपको अड्डा 24/7 की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you, all the best.